हेलो, नमस्ते, स्वागत आपका हमारे चनल हिंदुस्तानी टेस्ट में आज हम बनाएंगे मटर वाली रोटी के साथ मीठी चटनी जो कि सरदियों में काफी फेमस होते हैं और ये बहुत ही टेस्टी लगती है जलिए देखते हैं हमारी मटर वाली रोटी और मीठी चटनी क्य ले सकते हैं मैंने सरसों के तेल में अपने लेस न और मिर्ची का तढ़का दिया है और र Gabrielle हलक सा पहले आप इसको बहून ले उसके बाद से मिर्ची डालेंगे तो वो पता डिस्टी बनती है कि तो अब हम इसमें यहाँ पे एक किलो मटर का यूज कर रहे हैं हमने आप एक किलो मटर पहले से चील के रखा है मटर डालने के बाद आप इसको चला लें अलका से चलाएं उसके बाद आप स्वादर नमक डाल सकते हैं आपको जितना चाहिए नमक आपने हिसाब से डाले उसके नमक डालने के बाद आप इसको चलाकर डखके गल्रे के लिए छोड़ दे आप मतर वाले रोटी में नहीं परता है इसलिए यहां पर हल्डी नहीं डालेंगे इसको हमें गलाना एक तम अच्छे से अब आप इसको डखे थोड़े देर के लिए रखें बीच-बीच में चलाते रहेंगे जिससे हमारे मटर जलेना मटर यहां पर पानी छोड़ा है तो यह पानी जब सूख जाएगा तब हम इसको हलका हलका मैश भी करते रहेंगे साथ साथ में जब मटर गल जाएगा तो एक तम अच्छे से मैश हो जाएगा आप इसको बाद में ठंडा करके मिक्सी में भी डाल सकत है कस्थे से महीं पीछने के लिए हमारा चैनल अब वाख और आपको आज होगता है हमारे रसे पीड़ा चलिए फोड़ियुक्ते है हम में ना बूल अब हम मेड़ी चतनी के लिए पर ले रहे हैं आधा किलो टमाटर अब हम आधा किलो टमाटर को आप मोटा मोटा भी काट सकते हैं अब हम लेंगे 9-10 कलिया लासन की दो सुखा लाल मेश कराई गरम करके हम उसमें डालेंगे एक चमज सरसो का तेल आप कोई भी तेल डाल सकते हैं यहां पर जब हमारी तेल गरम हो जाएगी दालेंगे, आप मासालय होता हैंज़ूकि हमारी मीठीा चकने को बहुत ही जञा जार्वान होता है इस वी यह पहुत आपसम काटमाटर को यह नहीं करना धायम हुद्र हम दाल ने तरहां जरूरीए है अब हम डालेंगे लेसन बारी काट की और विर्चिक कटल्क हम कर इसे के साथ हमें एक कप गोर डाल देंगे जिसको बेली भी बोलते हैं और फिर एक पिंज नमक डाल देंगे और थोड़ा सा हल्दी ज्यादा नहीं थोड़ा थोड़ा नमक और हल्दी पड़ेगा इससे काफी स्वाधिस्ट पड़ते हैं हमारे मेटी चपनी फिर आप इसको सब्सक्राइब करना लाइक करने और शेयर करना ना भूले बहुत पानी है इसको बस आप चलाते रहे हैं थोड़े देल ढखके रखते हैं अभी हमारे तमाटर गला नहीं है तो हम इसको वापर से ढखने ठके रख देंगे हम देखे पानी सोक चुकी है और हमारा तमाटर भी अच्छे से गल गया है और यह दिखने में बहुत अच्छा है अब हम अपने मटर को आटे में भर लेंगे आटा हम जैसे नॉर्मल रूटी के लिए गूटते हैं वैसे नॉर् अब देख सकते हैं हमारी रूटी का कलर बहुत अच्छा है और हमारी रूटी हो गही है यह रेडी हमारी चैनल को लाइक सब्सक्राब शेयर करना ना भूले थैंक यू झालो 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 झाल झाल